हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर के आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा tasty badam milkshake. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ताकि दूध डालूँगी तो दूध जले नहीं। और गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है और कढ़ाई में डाल रही हूँ एक लीटर दूध। आप यहाँ पे फुल क्रीम मिल्क ले लें या आप टोन ले लें, जो भी आपके यहाँ आ रहा हो दूध वो आप ले सकते हैं। अब दूध गर्म हो इससे पहले आधा कटोरी दूध इसमें से निकाल लेंगे। तो इसे अभी साइड में रखते हैं और अब दूध में उबाल आने देते हैं। तो देखिए दूध में उबाल आ गया है। तो बस गैस का फ्लेम कर देंगे मीडियम में और दूध को ना इसी तरीके से बीच बीच में चलाते हुए ना हल्का सा गाढ़ा कर लेंगे। तो दूध को बिल्कुल आधा नहीं करना है, तीन चौथाई बचे उतना दूध को गाढ़ा कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने 15 से 20 बादाम रात में पानी में भिगो करके रख दिए थे और देखिए बादाम बहुत अच्छे से भींग गए हैं, फूल गए हैं। तो बस इनका जो छिलका है ना इस तरीके से हटा देंगे। और अगर आप बादाम भिगोना भूल जाएं तो आप बादाम को हल्का सा उबाल लें, उससे भी इनका छिलका निकल जाता है। तो यहाँ पे मैंने सारे बादाम छील लिए हैं और बस अब इन्हें डाल रही हूँ ग्राइंडिंग जार में। साथ में इसमें दूध डाल देंगे। तो जो दूध मैंने पकने रखा है ना, मतलब बॉयल हो रहा है जो, उसी में से लगभग आधा कप जितना दूध इसमें मैं डाल रही हूँ। और दूध को पहले हल्का सा ठंडा कर लिया है, गर्म हो गया था। और इस तरीके से ना पीस करके आपको बिल्कुल महीन पेस्ट तैयार कर लेना है। तो देखिए बादाम का पेस्ट बिल्कुल तैयार हो गया है। और यहाँ पे ये देखिए दूध भी ना गाढ़ा हो गया है हल्का सा और तीन चौथाई बचा है। और अब इसमें थोड़े से केसर के धागे मैं डाल रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा, टेस्ट आएगा। तो अगर हो तो डाल लें, ना हो तो स्किप कर दें। साथ में मैंने यहाँ पे आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया है और इसी के साथ में जो बादाम का पेस्ट बना करके रखा था ना वो भी इसमें डाल देंगे। सारा पेस्ट इसमें डाल देंगे और जो पेस्ट जार में लगा रह गया था उसमें थोड़ा सा दूध डाल करके ना उसे भी डाल देंगे। तो इस तरीके से दूध डाल करके ये सारा पेस्ट मैंने जार में से इसमें डाल लिया है। और अभी ना अच्छी तरीके से इसे हिलाते हुए पकाएंगे ताकि जो बादाम का पेस्ट डाला है ना उसकी गुठलियाँ ना बने। इसीलिए मैंने गैस का फ्लेम जो है ना बिल्कुल लो कर दिया था। तो बस इसी तरीके से करछी से हिलाते हुए इसे पकाएंगे। अब इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं मीडियम फ्लेम में, बीच बीच में चलाते रहेंगे। तब तक यहाँ पे जो दूध निकाल करके रखा था ना इसमें डाल रही हूँ दो छोटे चम्मच कस्टर्ड पाउडर। तो ज़्यादा नहीं डालना है, दो छोटे चम्मच मैंने फ्लैट करके डाला है, मतलब बिल्कुल भर भर के नहीं डाला है क्योंकि हम यहाँ पे कस्टर्ड नहीं बना रहे हैं, badam milkshake बना रहे हैं। और हमें उसे हल्का सा गाढ़ा करना है जैसे मार्केट वाले करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने कस्टर्ड पाउडर दूध में घोल लिया है। और अब थोड़ा थोड़ा करके इसे कढ़ाई में डालेंगे, एक साथ ना डालें ताकि कोई भी गुठलियाँ ना बने। और जब भी आप दूध में कस्टर्ड पाउडर मिक्स करते हैं ना, दूध हमेशा ठंडा होना चाहिए। कभी भी गर्म दूध में कस्टर्ड पाउडर ऐड मत करिएगा, नहीं तो गुठलियाँ बन जाएंगी। तो बस इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और हिलाते जाएंगे करछी से।
तो बस यहाँ पे सारा जो कस्टर्ड का घोल था वो मैंने डाल दिया है दूध में। अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी इसे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में और पकाएँगे ताकि कस्टर्ड भी बहुत अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे अभी दूध जो है वो हल्का सा गाढ़ा और हो जाएगा। अब इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी इसी टाइम पे आपको डालनी है, पहले मत डालिएगा। और चीनी डाल के अच्छे तरीके से मिक्स करना है, तब तक अच्छे से इसे हिलाइएगा जब तक चीनी अच्छे से घुल ना जाए, क्योंकि कभी कभी चीनी हम डाल देते हैं ना दूध में और दूध नीचे से लग जाता है तो हिलाना ज़रूर है। और इसे ना चार से पाँच मिनट के लिए मैंने और पका लिया है। ये देखिए, फ्लेम मैंने मीडियम ही रखी थी और दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अब यहाँ पे मैंने कटे हुए बादाम, काजू, पिस्ता लिए हैं थोड़े थोड़े डाल रही हूँ और थोड़े से बचा करके रख रही हूँ बाद में गार्निशिंग के लिए। तो ये आपके चॉइस के ऊपर है, अगर आप चाहते हैं डालना तो डालिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। अच्छे से इसे भी मिक्स करेंगे और बस अब एक मिनट के लिए इसे और पकाएँगे। और यहाँ पे badam milk shake जो है ना वो बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। तो बस अब गैस का फ्लेम मैं बंद कर रही हूँ और इसे ना ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए ये ठंडा हो गया है और ठंडा होने के बाद भी देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट गाढ़ा है, ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना बहुत ज़्यादा पतला है, बिल्कुल जैसे मार्केट का होता है ना badam मिल्क शेक बिल्कुल वैसा है। तो बस अब इसे पोर कर देंगे ग्लास में और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होता है। और इसी के साथ में जो मैंने बचा करके रखे थे ना बादाम, काजू, पिस्ता, वो थोड़े थोड़े इसमें इस तरीके से डाल देंगे ताकि ये देखने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगे। और मेरे बेटे को ना टूटी फ्रूटी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो थोड़ी सी मेरे पास रेड वाली टूटी फ्रूटी है तो वो भी मैं थोड़ा थोड़ा इसमें डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो बस badam मिल्क शेक बन करके हो गया है बिल्कुल तैयार। आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी recipes अच्छी लगती हैं तो आप Amazing kitchen recipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको हमारी recipes कैसी लगती हैं। Thank you.